हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग Projectile की क्वेश्चन कर रहे थे और इस वीडियो में Projectile की क्वेश्चंस में एक बहुत फेमस क्वेश्चन है, ball rolling on a staircase. ये क्वेश्चन आपको ऑलमोस्ट सारी बुक्स में मिल जाएगा। क्वेश्चन की लैंग्वेज अलग-अलग क्वेश्चन में हो सकता है वेरी करेगी। जो मेन थीम है, इनफैक्ट एस सी वर्मा भी, भी, भी इस टाइप का एक क्वेश्चन है। मेन थीम ये है कि एक बॉल को या एक ऑब्जेक्ट को हम एक staircase में, staircase सीढ़ियाँ जो होती हैं उनमें एक पर्टिकुलर पॉइंट से थ्रो कर रहे हैं with some speed u, project कर रहे हैं। जो सीढ़ियों के स्टेप्स हैं, staircase के जो स्टेप्स हैं, वो सारे के सारे स्टेप्स यूनिफॉर्म हैं in terms of their height. Her step की हाइट एच है। In terms of their width, her step की विड्थ बी है। हर स्टेप सिमिलर है, एक जैसा, हर स्टेप की हाइट एच है, हर स्टेप की विड्थ बी है। इस टाइप के सेम एन स्टेप्स हैं, कई सारे स्टेप्स हैं। एन कुछ भी हो सकता है, 2 3 4 5 हो सकता है, एन निकालना ही हो। तो क्वेश्चन ये है कि बॉल को ऑब्वियसली हम जितनी ज़्यादा स्पीड देंगे उतने ज़्यादा स्टेप से कवर करके गिरेगा। तो क्वेश्चन ये है कि अगर बॉल की स्पीड आपको यू दे रखी हो तो आपको बताना है कि किस स्टेप को जाके हिट करेगी, कितने स्टेप्स कंप्लीट कर लेगी। आपको मान लो एन स्टेप्स कंप्लीट करे तो एन की वैल्यू बतानी है। एन यहाँ पे क्वेश्चन है। क्वेश्चन को रिवर्ट करके, अ, दूसरे मैनर में भी पूछ सकते हैं। आपको दे रखा हो एन की वैल्यू कितनी है, 2 3 4 5। आपको दे रखा हो मान लो कि if the ball strikes the fifth step then what should be the speed u, what should be the value of speed u. आपको एन दे रखा हो यू की वैल्यू पूछ लेंगे, या आपको यू दे रखा है तो एन की वैल्यू पूछ लेंगे। तो यू और एन के बीच में अल्टीमेटली रिलेशन अगर हम लोग इस क्वेश्चन में डिराइव कर ले जाएं तो यू से एन, एन से यू निकाला जा सकता है। ये क्वेश्चन है। तो पहली चीज तो इसकी बेसिक थीम समझने की है कि पार्टिकल का पाथ कैसा है। फिजिक्स में हर चीज घूम फिरा के यही आ जाती है कि हम Motion एनालाइज करना चाहते हैं तो हमको पाथ पता होना चाहिए, कैसा होगा इसका पाथ। तो देखिए इसका पाथ जो होगा वो जैसे हम इसको horizontal velocity दे देंगे तो ये अंडर ग्रेविटी चलने लगेगी। अब जब ये अंडर ग्रेविटी चलने लगेगी तो ग्रेविटी की वजह से जो इस पे एक्सेलरेशन आएगा वो तो वाई डायरेक्शन में आएगा, वेलोसिटी एक्स में है। और मैं कई बार रिपीट कर सकता हूँ, अगर एक्सले-, कई बार रिपीट कर चुका हूँ, अगर एक्सेलरेशन कांस्टेंट हो और वेलोसिटी और एक्सेलरेशन के बीच में 0 या 180 का एंगल ना बने और एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, बदल नहीं रहा है, तो हमेशा Projectile पैराबोलिक पाथ में पार्टिकल चलेगा। यहाँ पे भी वही होगा। वैसे ये अभी अगर Projectile के अगर आपने वीडियो देखे हो तो ये horizontal projection from a height है, और horizontal projection from a height में एक्स वाला Motion यूनिफॉर्म होता है, Y वाला यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड होता है, x वाला यूनिफॉर्म मोशन, y वाला यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड होता है। तो x वाला मोशन यूनिफॉर्म का मतलब क्या है, x में आपने स्पीड u दे दी, चला जा रहा है। अब ये किसी t टाइम पे ut डिस्टेंस चल लेगा। Y में यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड, बट y में इनिशियल कोई वेलोसिटी तो थी नहीं, तो y में चलेगा ut plus half a t square से ut आपने जीरो रख दिया, हाफ जी टी स्क्वायर चलेगा। तो अब देखिए, मान लीजिए nth स्टेप में स्ट्राइक करता है, पहले स्टेप में अगर स्ट्राइक करता है, जैसे यहाँ पे करता है, जो मैं पॉइंट आपको दिखा रहा हूँ ये वाला करता, तो ये एक स्टेप के चलने में हाइट चलता वन एच, एक्स में चलता वन बी, हाइट को हम वाई चल लें। दूसरे स्टेप में यहाँ अगर स्ट्राइक करता तो वाई में चलता टू एच, एक्स में चलता टू बी, तीसरे में थ्री एच थ्री बी, चौथे में four H four A B, N nth step में एन एच एन बी चलेगा। तो देखिए मैंने लिखा y में जो एन एच है, ये देखिए यहाँ पे मैंने बोर्ड पे जब पढ़ाया था, तो y में जो एन एच है वो मैंने लिख दिया half G T square, x में जो एन बी है वो मैंने लिख दिया distance is equal to speed u time, x का यूनिफॉर्म, y में यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड। अब मुझे रिलेशन निकालना है, टाइम हटाना पड़ेगा, तो मैं क्या करूं, इससे t निकाल के पहले वाले में रख दूं। t की जो है मैंने वैल्यू निकाली, N B is equal to U T जो लिखा हुआ है, इसमें से मैंने t को लिखा एन बी अपॉन यू और यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर दिया, ठीक। तो दूसरा भी कर सकते हैं, N B is equal to U T में N B is equal to U T तो हटाना, टी हम पहले से उठा के रखते हैं, तो टी स्क्वायर दिख ही रहा है two N H upon G, तो टी हो जाएगा under root two N H upon G. ये आ गया रिलेशन। अब मैंने इसको क्लास में सॉल्व नहीं किया था और मैं यहाँ पे भी नहीं करने जा रहा हूँ क्योंकि इसके बाद अंडरस्टूड है। बी आपको पता था, एच आपको पता है, जी आपको पता है, यू और एन के सामने रिलेशन आपके लिखा हुआ है। ये अलग बात है कि एल एच एस में एन है और आर एच एस में अंडर रूट एन है, तो एन से रूट एन कटने के बाद रूट एन बचेगा। अब चाहे वो अंडर रूट हटा लो स्क्वायर करके, तो अंडर रूट हटा लोगे तो आपको एन और यू में रिलेशन एक मिल जाएगा। अब यू पता हो तो एन, एन पता हो तो यू निकाल सकते हो, बाकी एच, बी और जी के टर्म्स में यही आपका एक ball rolling on a staircase का करने का तरीका है। समझ में आया? तो इस तरीके से हम लोग Projectile के क्वेश्चन करते हैं उसके मोशन को कंपोनेंट्स में ब्रेक करके। Thank you. अगर कोई डाउट रह गया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके या puchoto app में डाउनलोड करके आपको जो भी क्वेश्चन हो अपनी पढ़ाई करते वक्त आपको जो भी क्वेश्चन आए उसका आप एक स्नैपशॉट खींच लो, अपनी कॉपी में बुक के पेज का स्नैपशॉट खींच लो, जो क्वेश्चन है उस स्नैपशॉट को आप जो है, जाओ puchoto app डाउनलोड करो playstore से। अगर आप इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हो तो बोर्ड प्लस इंजीनियरिंग के सेक्शन में करना, अगर आप मेडिकल के स्टूडेंट हो तो बोर्ड प्लस मेडिकल वाले सेक्शन में जाके वो स्नैपशॉट पोस्ट कर देना, आपके डाउट का then and there itself reply मिल जाएगा वहीं ऐप पे।